पुला गया कि साब ये बताओ, यार आप BRICS में भी कुसेवे हो, आप QUAD में भी कुसेवे हो, आप SEO में भी हो वो डॉक्टर जे शंकर की बड़ी तारीफ करते हैं इस बात के ओपर, क्योंकि उन्होंने वेस्टरन मीडिया को बड़ा प्रॉम्ट रिस्पॉंड दिया है जहां पर उनने बड़ा इंटरस्टिंग सा स्टेट्मेंट या कि देखे यार भारत के अंदर एक केपिबिटी है, जो आपको समझ में नहीं आएगी, that is called, we can chew gum and walk at the same time. ये मैटर है हमारी अजाद खार्जा पॉलिसी का, ये मैटर है हमारी इंडिपेदेंट, ट्रांस्पारेंट, पीपल औरियंट फॉर्न पॉलिसी का, इस चीज़ के अंदर, let me just say this, this is my personal opinion, the clarity of thought of this gentleman, जैशंकर साथ, is amazing, अमरीका के घर के अंदर बैट के, मुटि पोलर के अगर आप बात करो, तो अमरीका वैसी कुर्सी से नीचे गिर जाता है, क्योंकि ये मुल्टि पोलर, शुल्टि पोलर, उनके दिमाग में घुसता नहीं है, जैशंकर ने लिटरली वेस्ट की तरफ एक दम आग का एक जो बोलते हैं ना, हैरो या एक जो पीर पहंका है, जहां पर भारत की जियो पॉलिटिक्स को पूरी तरह से एक्स्प्लेन करके, दुनिया की जो एक सेट अप है, और दुनिया की जो एक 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 ऑर्डर है, वो किस तरफ जा रहा है, उसके बारे में बड़ा क्लियरली बात करी है, क्योंकि काफी रूमर चले थे पिछली बारी के स्टेटमेंट्स के बारे में, I think he has put the foot down and clarified everything, that is why I am saying, जैशंकर on fire, उनसे सवाल पूछा गया, जहां पर उनको बोला गया, कि साब ये बताओ, यार आप ब्रि स्टेटमेंट दिया, कि देखिया यार, भारत के अंदर एक capability है, जो आपको समझ में नहीं आएगी, that is called, we can chew gum and walk at the same time, we can keep our national interest with various different countries, और दूसरे देशों के साथ, जो भी हमको national interest में, हमको dealing करनी है, हम उसको separate separate रखके, एक एक country के साथ, अलग-अलग dealing कर सकते हैं, and we can balance or rebalance our geopolit politics according to our needs. तो sidelines पे बैटे हैं, हम अपने आपको एक consolidate करेंगे, और common interest पे हम अपनी बात आपके सामने रखेंगे, that is exactly what is BRICS, देखें ये चीज़ बड़ी interesting है, क्योंकि दुनिया की तीन major powers हैं, जो G7 के अंदर नहीं हाते हैं, which is Russia, India and China, लोग इसको RIC भी बोलते हैं, now ये तीन powers, these are great powers of the world, जो आप इन चीज़ों के अंदर, इन जो, you know, global decision making के अंदर आप इनको consider भी नहीं करते हो, तो आप नहीं करो, तो हमको फिर obviously एक BRICS का कुछ एक platform बनाना पड़ेगा, जो काफी popular हो रहा है, दुनिया के अंदर, जहां पर एक आवाज उठाने की platform है, जहां पर हम अप अपने आप अपना काम कर सकते हैं, और आपकी जो एक, एक regimented hierarchy दुनिया में आपने बना रखी है, उसके अंदर अगेंस्ट हम अवाज उठा सकते हैं, अपनी दुनिया अपने आप चलाता है, विच चाइना, ब्रिक्स के अगेंस में थोड़ी सी hesitance रहती है, बट इन एन ए क्या है, is the reform of the global world order, जिसके बारे में मोधी साब ने भी बात करी, reform to remain relevant करके उन्होंने एक चीज बोली, और ये बारे में तो जैशंकर जी कापी टाइम से बात करी रहे हैं, तो देखें यार, we can handle this stuff, तो ये इन्होंने बोला कि साब, ये difficult है, but it is doable, and because जो एक structure दुनिया का अ हो चुकी है, people do not appreciate आपकी जो alliance, alliance partners और हर चीज में आप बोलते हो, signature करो, तब जाके हम आगे जाएंगे, इसका example उन्होंने quad मिलिया, उन्होंने बोला, देखे, quad एक ऐसी organization है, जिसके अंदर कोई formal treaty, alliance, treaty sign नहीं हुई है, तो अमारे जो चार countries हैं, उसके common interest हैं, उसमें हम partner कर करते हैं, और जिसके अंदर हमारे interest नहीं है, हम उनकी बात नहीं करते हैं, क्योंकि common interest में अगर हम partnership लगाएंगे, तो हम लोग चारों countries एक direction में आगे जा सकते हैं, otherwise क्या होता है, अगर आप पूरी relation का stake उसकी उपर डाल देते हो, तो फिर disagreement ही चलता रहा, यहां पर उन्हें try कर रहा है as a declining country की भाई, अपनी उसकी जो hegemony है, वो एक तरह से maintain रहे, जब तक American hegemony maintained थी, अभी तो नहीं है, तब तक अमरीका दुनिया पर जो मर्जी करता था, कभी इराक में गुज गया, कभी यहां गुज गया, कभी वहां गुज गया, today it can't do that, so तभी आप अगर था, वो अभी बार चले गया है, उसके बाद उनसे एक सवाल पूशा गया, कि देखिए आप regional order की बात करते हैं, उसके अंदर आप इतनी help करते हो, countries like Sri Lanka, countries like Bangladesh, लेकिन आपको उसका political capital नहीं मिलता है, सही question है, very good question, लेकिन उसका जवाब जो जैशंकर जी ने दिया है, I think it is absolutely brilliant and जिसके बारे में इस channel में बहुत बारी हम भात कर चुके हैं, उन्हें बोला देखिए यार जो यह political developments होती हैं, वो अपनी country में अपने internal matters हैं, जैसे हम अपने internal matters में दूसरे की हस्तक शेप हम लोग बिलकुल भी tolerate नहीं करते हैं, हमको अच्छा नहीं लगता है, वैसे ही भा उससे हमको फाइदा नहीं है, तो हमने projects करे हैं, जिसके अंदर mutual benefit है, win-win situation है, ना तक कि एक country का वहाँ पर राज चले और एक dead trap में बिठाके उनको बैठे हैं, basically उनका कहने का मत्तब यह था कि साब we are not like the west, कि अगर मैं तुरको यह दे रहा हूं, तो तू मुझे यह देगा तबी मैं तेरे को यह दूँगा, और उसमें भी मैं 25 जगे पे तेरी टांग अड़ाऊंगा, ताकि तू कहीं आगे कुछ करना सके है, बंगलादेश के बारे में उनका काफी कोशिश करता रहा कि मोधी साब के साथ एक meeting हो, वो नहीं हुए, इस चीज के अंदर, let me just say this, this is my personal opinion, the clarity of thought of this gentleman, Jai Shankar Saab, is amazing, एक और statement मैं आपको दिखाता हूँ, जहां पर आपको clarity of thought दिखेगा, this is just outside this particular discussion, उन्होंने बोला कि era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over, actions have consequences, and so far as JNK is concerned, article 370 is a dead tuck, यह उन्होंने 15-20 दिन पहले बोला था, this is called clarity of thought, बिल्कुल भी कोई scope नहीं है, भाया, यह हमारी policy है, policy है policy है, आपको पसंद है, ठीक है, नहीं पसंद, भाग जाओ यहां से, हमको कोई फरक नहीं परता है, वो Dr. Jai Shankar की बड़ी तारीफ करते हैं इस बात के ओपर, क्योंकि उन्होंने Western media को बड़ा prompt response दिया है, कि यह matter है national dignity का, कि हम जहां से मर्जी oil करीते हैं, यह matter है strategic autonomy का, यह matter ह है हमारी अजाद खार्जा policy का, यह matter है हमारी independent, transparent, people-oriented foreign policy का, this is what Dr. Jai Shankar talks when he talks with the Western media.